अगर बना दो पुल, नहीं टूटेगा, नहीं टूटता। श्री राम से भी इस दुनिया में महान धनुषधर अर्जुन अगर पुल बना दे, नहीं टूटेगा। तो ठीक है, बनाइए बोलते हैं, हनुमान जी बोलते हैं चलो बनाओ, मेरा ही भार नहीं सह पाएगा ऐसा करके, और मेरे से भी दस गुना ज्यादा ताकतवर उस समय रामायण काल में सैनिक थे, वानर थे, भालू थे और अनेकों प्रकार के वीर थे। अर्जुन अंततः अपने बाणों से समुद्र के ऊपर पुल बनाना चालू करते हैं और जब बनता है और जब हनुमान जी उसमें कदम रखते हैं जय श्री राम नाम लेके, एक मिनट में टूट जाता है। तो इस बात से भी हम लोग सीख सकते हैं कि जो है जैसा है हमको ये अगर हम लोग देखें तो आप सभी लोग का स्वागत है KTS system में की टू सक्सेस। हमारे तीनों डायरेक्टर जिनका कहना है की टू सक्सेस मतलब सपनों की चाबी, सपने आप देखो रास्ता हम बताएंगे, ऐसा कहना है। तो दोबारा से ऐसे शानदार सिस्टम में आप लोग का स्वागत है। और चलते हैं आगे। एक बहुत ही शानदार लाइन, बुझी हुई शमा भी जल सकती है, तूफानों से कश्ती भी निकल सकती है, हो के मायूस यूं ना अपने इरादे बदल। ध्यान से सुनना है, हो के मायूस यूं ना अपने इरादे बदल, तेरी किस्मत कभी भी बदल सकती है, तेरी किस्मत कभी भी बदल सकती है। इस बात को ध्यान रखना है हमें। और ये लाइन बहुत ही मोटिवेट करती है अगर हम दिल से समझें तब। चलिए आगे चलते हैं। और ये उस वक्त की घटना है, बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही बेहतरीन सीन है ये, महाभारत का सीन है। दो महारथियों के बीच में जब युद्ध चलते रहता है महाभारत में, सत्रह दिन तक ये युद्ध चलता है, जहां पर एक से बढ़कर एक महारथी थे, एक से बढ़कर एक। और ये युद्ध हो रहा था धर्म और अधर्म के बीच में, लेकिन दिखाया जा रहा है किसके बीच में? कौरव और पांडव। कौरव सौ भाई थे, पांडव पांच भाई थे। और कौरव की तरफ नारायणी सेना थी, गुरु द्रोण थे, भीष्म पितामह थे, ऐसे बहुत सारे महारथी थे, लेकिन पांडवों के तरफ नहीं थे। ये सिर्फ पांच पांच भाई थे और कुछ कुछ इनके पास सेना थी।
और इनके बीच में युद्ध चलता है, बहुत भयंकर युद्ध चलता है। युद्ध चलने के बाद एक टाइम ऐसा भी आता है कि कर्ण और अर्जुन का भी युद्ध चलता है। कर्ण और अर्जुन का जब युद्ध चलता है तो दोनों एक समान थे, क्योंकि ये कहीं ना कहीं एक ही पिता के पुत्र थे। कर्ण और अर्जुन एक ही पिता के या ये अनजाने में भाई भाई ही थे और दोनों के पास एकदम समान शक्तियां थी, सिद्धियां भी समान थी, सब चीज बराबर था। और कर्ण के पास वरदान भी था क्योंकि ये सूर्य पुत्र थे, और अर्जुन के पास भी था। अर्जुन और कर्ण के बीच में युद्ध चल रहा था, तो जब कर्ण बाण मारते थे अर्जुन के रथ पर लगता था तो वो दो कदम पीछे हट जाता था, लेकिन जब अर्जुन बाण मारते थे तो कर्ण के जो रथ होता था वो दस कदम पीछे हट जाता था। और युद्ध चलते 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 घटना ये होता है कि कर्ण के रथ का पहिया निकल जाता है और अंततः अर्जुन कर्ण को हरा देते हैं। कर्ण को जब हरा देते हैं और युद्ध समापन की तरफ चला जाता है, तो इसके बाद होता क्या है कि अर्जुन को लगने लगता है कि ना युद्ध मैंने जीता है, मेरे कारण से महाभारत का युद्ध जीता है, मैंने गुरु द्रोण को मार गिराया, मैंने भीष्म पितामह को गिरा दिया, मैंने कर्ण को भी हरा दिया। ऐसा इनके अंदर एक अहंकार आने लगता है, ईगो आने लगता है। और ये जब कृष्ण भगवान के साथ पैदल चलते रहते हैं और इनको थोड़ा सा हंसी आने लगता है कि यार मैंने सभी को हरा दिया, मेरे कारण से महाभारत का युद्ध जीता गया है, मैं सबसे सर्वश्रेष्ठ आदमी हूं, सबसे सर्वश्रेष्ठ योद्धा इस महाभारत में मैं ही हूं। ऐसा अर्जुन को लगने लगता है कि मेरे कारण से महाभारत का युद्ध जीता गया है। तो कृष्ण भगवान समझाते हैं कि नहीं अर्जुन, ऐसा बात नहीं है, उनके पास बहुत सारी शक्तियां थी। तो अर्जुन बोलते हैं क्यों के सब, मैं मारता था तो दस कदम पीछे जाता था, वो मारता था मैं तो दो ही कदम आता था हमारा रथ। तो वहां पर भगवान फिर उनको ना दिखाते हैं कि तुम्हारे रथ में स्वयं तीनों लोक के, तीनों लोक के जो मालिक हैं वो बैठे हैं, और तो और बजरंग बली भी हनुमान, हनुमान जी तुम्हारे रथ में है, पूरे रथ को संभाले हुए। अगर वो छोड़ देते ना तो एक मिनट तुम्हारा रथ टिकता भी नहीं। अगर कर्ण के बाण लगता ना तो एक मिनट नहीं रुकता। वहां पर सिस्टम लगा था, सिस्टम था, हनुमान जी रूपी सिस्टम वहां पर लगा हुआ था। और तीनों लोक के भगवान जहां बैठे हैं वो दो कदम अगर पीछे हट जाए तो सोचो उनके में तो कुछ भी नहीं था।
तो यहाँ पर समझना ये है कि अर्जुन के कारण महाभारत का ना जो युद्ध था वो नहीं जीता गया था, वो तो ना धर्म और अधर्म था और धर्म रूपी सिस्टम लगा हुआ था वहां पर, इसलिए अर्जुन जीते, नहीं तो नामुमकिन था। तो हमें समझना है कि जो भी हो रहा है, जैसा भी हो रहा है, वो हमारे कारण नहीं हो रहा है, मेरे कारण कुछ भी नहीं हो रहा है। या मैं ये शब्द दोहरा ही नहीं सकता कि मैंने इस सिस्टम में इतने लोगों का टीम क्रिएट कर दिया, मेरे कारण कदापि नहीं है, वो है सिर्फ और सिर्फ KTS system के कारण, साफ सुथरा काम के कारण है, इस प्लेटफॉर्म के कारण है, तीनों एमडी सर के कारण है। इस बात को हमें समझना है। मुझे लगता है ऐसा। तो इस कहानी से हमें ये समझ में आता है कि सिस्टम के कारण ये सब हो पा रहा था। दूसरा, फिर से एक बार अर्जुन को फिर से एक बार आ जाता है, ये फिर से भ्रमित हो जाते हैं। जब राम सेतु को देखते हैं, चलते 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 राम सेतु को जब ये देखते हैं तो वहां पर बोलते हैं कि ये समुद्रम पुल किसने बनाया। तो वहां पर जो बजरंग बली रहते हैं वानर रूप में, वो जानकारी देते हैं कि इसको जब प्रभु श्री राम अयोध्या से वन आए थे और वन से लंका जाना पड़ा, तो उस पर जाने के लिए इसका निर्माण किया गया था। तो अर्जुन बोलते हैं भगवान श्री राम तो बढ़िया वो थे, उनको इसमें टाइम लगाने से इससे अच्छा तो बाणों का पुल बना देना था। अगर मैं रहता उस समय तो मैं बिल्कुल ये छोटे छोटे पत्थरों में टाइम नहीं लगाता अपना, छोटा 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 पत्थर के ऊपर टाइम नहीं लगाता, पुल बनाने में टाइम नहीं लगाता, मैं तो सीधा बाणों का पुल बना दिया देता, क्योंकि इनको अहंकार था सर्वश्रेष्ठ धनुषधर का। तो हनुमान जी समझाते नहीं भाई ऐसा नहीं है, उस समय बड़े बड़े विशाल काय वानर थे, बड़े बड़े योद्धा थे, जिनके कदम पड़ते ही वो बाणों का जो पुल है ना वो टूट जाता। लेकिन अर्जुन मानता ही नहीं है। अर्जुन का कहना है नहीं, मैं अगर बाण चला दूं, अगर बना दूं पुल, नहीं टूटेगा, नहीं टूटता। श्री राम से भी इस दुनिया में महान धनुषधर अर्जुन अगर पुल बना दे नहीं टूटेगा। तो ठीक है बनाइए बोलते हैं, हनुमान जी बोलते हैं चलो बनाओ, मेरा ही भार नहीं सह पाएगा ऐसा करके, और मेरे से भी दस गुना ज्यादा ताकतवर उस समय रामायण काल में सैनिक थे, वानर थे, भालू थे और अनेकों प्रकार के वीर थे।
अर्जुन अंततः अपने बाणों से समुद्र के ऊपर पुल बनाना चालू करते हैं और जब बनता है और जब हनुमान जी उसमें कदम रखते हैं जय श्री राम नाम लेके, एक मिनट में टूट जाता है। तो इस बात से भी हम लोग सीख सकते हैं कि जो है जैसा है, हमको ये अगर हम लोग देखें कि यार ये छोटा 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 पत्थरों से क्या पुल बनेगा, मैं तो ऐसा बना दूंगा। कई लोग बताते हैं ऐसा कर दूंगा सर, ये कर देंगे सर, वैसा कर देंगे सर। भैया टाइम के हिसाब से, समय के हिसाब से जो हुआ है वो सर्वश्रेष्ठ है। उस टाइम पे वैसे लोग थे वहां पे, इसलिए उस पुल का निर्माण किया गया था। तो आज भी हमें समझना है कि अगर लगे कि मैं इससे भी बढ़िया जबरदस्त पुल बना दूंगा और मेरे से ज्यादा कोई नहीं है, मैं ही हूं सर्वश्रेष्ठ हूं, या जो भी हो रहा है मेरे कारण हो रहा है, तो चेक कर लेना है इस कथा से। सच्चाई है, कोई भी इंसान पावरफुल नहीं होता है, उस समय को सिस्टम पावरफुल होता है, सिस्टम के साथ जो किया गया वो पावरफुल होता है। और यहाँ पर और हम लोग समझ सकते हैं कि आदमी पावरफुल नहीं है, सिस्टम पावरफुल है। मान लेते हैं कि ये ना कारतूस है, ये गोली है, और इसको लेके जंगल में चले जाए शेर का शिकार करने, होगा खुद के शिकार हो जाएगा। लेकिन बंदूक के सामने में क्या है, शेर को भी गिराया जा सकता है। इसके अंदर अगर डाल के कोई करेगा तो शेर को भी वो 500 मीटर 1 किलोमीटर तक के देख के निशाना लगा सकता है, लेकिन इससे मुश्किल है। उसी प्रकार से यहाँ पर भी सिस्टम का मायने रखता है, सिस्टम के कारण सारे चीज होते हैं। साइकिल भी है और गाड़ी भी है, आदमी सेम है, आदमी दोनों एक ही प्रकार के, दो हाथ इसके पास भी, दो हाथ इसके पास भी है, लेकिन इसमें एक सिस्टम फिट है। हीरो होंडा में एक सिस्टम फिट है जिसके कारण वो साइकिल से ज्यादा तेज जा सकता है। उससे भी तेज यहाँ पर और ज्यादा सिस्टम लगा हुआ है, इससे और ज्यादा आदमी आगे जाता है, लेकिन इसके लिए ट्रेनिंग लेना पड़ता है। तो कहने का मतलब यह है दोस्त कि जो KTS system है, यहाँ पर कोई भी आदमी महान नहीं है, रामनारायण सर महान नहीं है ना, इनको कोई आइडिया नहीं है। मैं अपने आप को समझता हूँ मेरे अंदर कोई पावर नहीं है, ना तो मोटिवेशन है, ना तो ट्रेनिंग है, ना तो अनुभव है, ऐसा कोई भी चीज नहीं है जिसके कारण मैं यहाँ पर हूँ। सिर्फ और सिर्फ अगर कुछ भी है तो वो है KTS system के कारण। सिस्टम जैसे बताता है वैसा मैं बोलता हूँ, जैसा बोलता है कि आपको ऐसे इनविटेशन करना है वैसे करता हूँ। जो भी सिस्टम बता दिया, सिर्फ और सिर्फ समर्पण।
आदमी में बिल्कुल पावर नहीं है, वो तो सिस्टम के कारण है। तो हमें समझना है जो KTS system है, अगर यहाँ पर मैं इतने दूर तक पहुँचा तो वो सिर्फ और सिर्फ वो सिस्टम के कारण था। अगर मैं सिस्टम के खिलाफ सोचता, सिस्टम के बताए हुए रास्ते पे नहीं चलता, या अपने आप को मैं समझता कि मैं ज्यादा अच्छा कहानी बताता हूँ, मैं ज्यादा अच्छा लोगों को ट्रेनिंग देता हूँ, मेरे फॉलोअप से हंड्रेड परसेंट काम हो जाता है, तो शायद आज मैं यहाँ पर पहुंच नहीं पाता। क्योंकि महाभारत में भी हमने देखा है, रामायण में भी देखा है कि जितने लोगों को लगता था कि यार मेरे कारण है, मेरे कारण हो रहा है, तो ऐसा नहीं हो रहा था। वो तो सिस्टम के कारण था, कोई ना कोई रूप में सिस्टम था वहां पे। तो KTS system के कारण आज जो भी है, जैसे भी है, हम लोग यहाँ पर पहुंचे हैं। और आगे भी अगर हमें पहुंचना है तो KTS system के कारण ही हम लोग पहुंच सकते हैं, उसके सानिध्य में ही पहुंच सकते हैं। तो चलिए आगे चलते हैं। ये तो था जानकारी कि हमें कैसे काम करना चाहिए। अब हम बात करते हैं वाई, आखिर क्यों हम लोग इस बिजनेस को कर रहे हैं, क्या ऐसा कारण है, मैंने इस बिजनेस को क्यों ज्वाइन किया है, ये सबसे बड़ा सवाल है। कई लोग का रहता है कि सर एक महीना हो गया मुझे ज्वाइन करे, मेरे को तो पैसा आ ही नहीं रहा है, क्यों ज्वाइन किए हो भाई और कैसे आएगा, आने वाले छह महीने मुझे क्या चाहिए इस बिजनेस से, ये सही सवाल है। मैंने इस बिजनेस को क्यों ज्वाइन किया है, क्या ऐसा कारण है, आने वाले छह महीने मुझे क्या चाहिए इस बिजनेस से, ये पता होना चाहिए। क्या पैसे के लिए काम कर रहे हैं, क्या सामान के लिए काम कर रहे हैं, क्या स्वयं का विकास चाह रहे हैं, क्या चाह रहे हैं। तो मुझे जो लगता है, जो मैं जिस कारण से मैं बिजनेस को स्टार्ट किया, ज्वाइन किया, मुझे पैसा चाहिए, घर के लिए बहुत सारे सामान खरीदना था, स्वयं का भी विकास करना था, ये सारा चीज मेरा टारगेट था। दूसरा चीज, नेक्स्ट लेवल कब तक अचीव करना है, अभी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और लिख सकते हैं। अगर आप आज ज्वाइन किए हैं, कल किए थे, एक सप्ताह पहले किए थे, दस दिन पहले, एक महीना पहले, सिस्टम तो पावरफुल मिल चुका है। सिस्टम के कारण कोई भी व्यक्ति सिस्टम के कारण आगे जा सकता है, सिस्टम के साथ में चल के आगे जा सकता है। तो मैं इस बिजनेस को क्यों ज्वाइन किया है, सारी चीजों को हमें क्लियर करना पड़ेगा। नेक्स्ट लेवल कब तक अचीव करना है डिसाइड करना पड़ेगा। आगे चलते हैं। अब आपका सपना क्या है, आपका सपना क्या है उन्हें हम साकार बना सकते हैं। तो सबसे पहला जो होना चाहिए हमारे पास, तीन से छह महीना में क्या करना है, क्या आपको पैसों की जरूरत है, किस चीज की जरूरत है, लिखना है। छह माह से एक साल का लक्ष्य हमें लिखना है। गाड़ी चाहिए, क्या करना है, लिखना है हमें, जरूरत किस चीज की है। एक से दो साल के लक्ष्य लिखना है, किस चीज की जरूरत है। दो से तीन साल का लक्ष्य लिखना है, किस चीज की जरूरत। जैसे यहाँ पर दिखाया गया पिक्चर में कि शुरू से तीन से छह महीना में तो पहला टारगेट कि कम से कम बीस हजार से लेके पचास हजार एक लाख तक इनकम करना। दूसरा है छह माह से एक साल के अंदर इतना इनकम करना है कि हम अपने लिए बाइक ले सकें, स्कूटी ले सकें या और छोटे मोटे जो भी जरूरतें हैं उनको ले सकें एक से दो साल के अंदर। और अभी लगभग डेढ़ साल होने जा रहा है हमारे सिस्टम को, जिसमें अस्सी से नब्बे लोग ऐसे हैं जिन्होंने कार यहाँ से लिया है। तो आप भी लिख सकते हो यार कि मैं भी कार ले सकता हूँ। दो से तीन साल के लक्ष्य में आप लिख सकते हो कि मैं शानदार घर बना सकता हूँ या तो ले सकता हूँ। इसके आगे और जो जो आपको चाहिए हो, जितने भी चीजें आप चाहते हो लिख सकते हो। उसके बाद इसे हंड्रेड परसेंट पूरा करने के लिए तीन चीजों की जरूरत पड़े। पहला नब्बे परसेंट उत्साह, दूसरा आठ परसेंट टेक्निक और तीसरा है दो परसेंट के आपसी संवाद। लेकिन शुरुआत करना है आपसी संवाद तरफ से, है ना। अगर आपसी संवाद का मतलब है अपने एक्टिव ग्रोइंग अपलाइन से बात करना है बिजनेस के विषय में, अपने न्यू पार्टनर से बात करना है और उनकी मदद करना है सीखने में, सिखाना है उनको कि यार कैसे इन्विटेशन किया जाता है, कैसे फॉलो अप किया जाता है, लिस्ट कैसे बनाया जाता है पुराने पार्टनर को, और अपने अपलाइन से बातचीत करना है जो ग्रोइंग हो। यहाँ पर भी ध्यान देना है, अगर गलत आदमी, शकुनी जैसे आदमी से अगर बना लिए गुरु, जैसे दुर्योधन था ना, दुर्योधन था लेकिन वो शकुनी को अपना गुरु मानता था। अर्जुन थे लेकिन वो ना कृष्ण भगवान को अपना गुरु मानते थे। अंतर यहीं पर है, अंतर यहीं पर है कि सही मार्गदर्शन। कई बार ऐसा होता है कि जो हमारे अपलाइन है वो खुद मीटिंग में नहीं आ रहा है, अब उससे आप पूछोगे कैसे करना है, क्या बताएगा बेचारा, वो तो आज का ट्रेनिंग ज्वाइन ही नहीं किया है, कैसे बता देगा। या वो लीडरशिप ट्रेनिंग है उसमें जा ही नहीं रहा है, या ऐसे बहुत सारे कारण है। उस अपलाइन से आपको बात करना है जो ग्रोइंग हो, जो रोज मीटिंग में आता हो, जो रोज इनविटेशन करता हो, हर दिन काम के लिए सीरियस हो। उस पार्टनर से बात करना है, उस पार्टनर की मदद करना है जो ना सीखना चाहता हो, अपने माँ बाप के लिए, अपने भाई बहन के लिए, अपने सपने के लिए सीरियस हो। ऐसा ऐसा भी पार्टनर रहते हैं जो अपलाइन को ही ले डूबते हैं।
तो ऐसे लोगों से हमें काम करना है जिनका सपना हो यार कि उनका भी विजन है कि हमें भी जाना है क्राउन प्रेसिडेंट, हमें भी बनना है डायमंड। अपलाइन का भी सपना हो कि मुझे भी डायमंड बनना है, और जो हमारे पार्टनर है उनका भी सपना हो कि मुझे भी डायमंड बनना है। उस व्यक्ति के साथ हमें काम करना है। उसके बाद आता है टेक्निक, और यहाँ पर फिर से सिस्टम है कि सिस्टम पावरफुल है, इंसान नहीं। यहाँ पर आदमी काम कर रहे हैं, दो आदमी, इधर काम कर रहा है एक आदमी, ज्यादा कौन काम करेगा? ये लोग बिना टेक्निक बिना सिस्टम के कर रहे हैं, और ये आदमी अकेले है लेकिन विथ टेक्निक है, सिस्टम से है, सिस्टम के साथ है। ये जितना एक महीने में काम करेंगे उतना ये एक घंटे में कर देगा, क्योंकि इसके पास सिस्टम है, टेक्नोलॉजी है। तो चलते हैं आगे कि क्या सिस्टम है। करने के सिस्टम है, पहला लिस्ट बनाना पड़ेगा, दूसरा आमंत्रित करना है, तीसरा प्लान दिखाना और चौथा फीडबैक लेना और पांचवा क्लोजिंग करना है। कैसे करना है? इस बिजनेस को कौन करता है, इस बिजनेस को कौन करता है, इस बात को अब समझना है। कौन करता है इस बिजनेस को, कौन करेगा, इस बात को समझना है हमें। कोई पेड़ पौधा करेगा क्या, या जानवर करेंगे, या नदी तालाब करेंगे? इस बिजनेस को वही आदमी करेगा जो इंसान है। ये बिजनेस लोगों का है, नदी तालाब पेड़ पौधे इनका नहीं है, लोगों का बिजनेस है। तो लिस्ट किसका बनाना है हमें? लोगों का। हॉट लिस्ट का बनाना है जो बहुत करीबी लोग हैं, वार्म लिस्ट जो थोड़े करीबी लोग हैं, कोल्ड लिस्ट कभी कभार मिलने वाले लोगों का। यहाँ पर बहुत सारे लोग दिमाग भी लगाते हैं, दिमाग लगाते हैं। बताया जाता है कि जिनको आप जानते हो उनका लिस्ट बनाना है, जिस व्यक्ति का आप जान रहे हो उसका लिस्ट बनाना है। तो एक व्यक्ति ऐसा भी है जिसने राहुल गांधी का भी लिस्ट बनाया था। राहुल गांधी, नरेंद्र मोदी, अमिताभ बच्चन, सलमान खान, ऐश्वर्या राय, माधुरी दीक्षित, मैं तो उनको भी जानता हूं सर, बोलता है, बहुत बढ़िया बात है। लेकिन क्या वो भी तुमको जानते हैं? क्या राहुल गांधी जानता है आपको? इस टाइप के ना हरकत करते हैं, समझ नहीं आता यार वो इंसान है क्या चीज है, है ना। भूपेश बघेल का लिस्ट बनाया है, क्या भूपेश बघेल जानता है? उन लोगों का लिस्ट बनाना है, या तो बनाएगा नहीं। ऐसे ऐसे लोग मिलते हैं, या तो बनाएगा नहीं। अब हम बोल रहे हैं जिनको भी आप जानते हो उस आदमी का नाम लिखना है, तो वो बोलता है मैं तो इनको भी जानता हूं, मैं तो इनको भी जानता हूं। क्या वो भी जानते हैं आपको?
ध्यान रखना है कि हमें उन लोगों का लिस्ट बनाना है जिनको हम जानते हैं और जो हमको जानते हैं। उन सभी लोगों का लिस्ट बनाना है, हमें छोड़ना नहीं है। तो लिस्ट बनाना है और लिस्ट बनाने के बाद में हमें इनविटेशन करना है। स्टूडेंट हो चाहे हाउस वाइफ हो चाहे जॉब पर्सन चाहे बिजनेसमैन, सारे लोगों को हमें इनवाइट करना है। कैसा रहेगा फार्मूला लगा के, इसके लिए शानदार वीडियो बना हुआ है जहां से आप जाके देख सकते हो। या कोई भी स्टूडेंट है पढ़ाई कर रहा है तो पढ़ाई कर रहा है, कहाँ कर रहा है, कैसे कर रहा है, आप जान सकते हो उनके बारे में। जानने के बाद में उससे आप पूछ सकते हो, यार ये जो आप पढ़ाई कर रहे हो उसका खर्चा आप कैसे मेंटेन करते हो, या अपने जेब खर्चे कैसे आप निकालते हो, घर वाले से लेते हो या आप कहीं से काम करके निकालते हो। तो बताएगा कि घर वाले से लेता हूँ यार करके। तो कैसा लगता है यार घर वालों से बार बार पैसा मांगने में? अगर समझदार होगा तो बताएगा कि नहीं यार मजा तो नहीं आता है, लेकिन क्या करें, मजबूरी है, कोई रास्ता नहीं है। तो आप बता सकते हो खाली समय में क्या करते हो, कितने बजे से कितने बजे पढ़ाई करते हो, खाली समय में क्या करते हो, तो बता सकते आपको पैसा आने लगे, जो आपके जेब खर्चे हैं या छोटे मोटे जो खर्चे हैं उसके लिए अगर आपको आने लगे महीने के दो चार हजार तो कैसा रहेगा? अच्छा रहेगा। हाउस वाइफ है कि आप कैसे अपने खर्चों को मेंटेन करते हो, बच्चों के लिए कैसे आप उनके पसंद की चीजें लेते हो, ऐसा तो नहीं है कंप्रोमाइज वाला लाइफ चल रहा है। उनको आप बता सकते हो दीदी खाली समय किस माल करके अगर आपको आ जाए जिससे आप अपने लिए जो भी है जरूरत की चीजें आप ले पाओ, मांगना ना पड़े। जॉब पर्सन है, लोन लेना ना पड़े, बिजनेसमैन है, इधर इधर करना ना पड़े। तो हंड्रेड परसेंट है कि वो आदमी चाहेगा यार कि एक बार तो जरूर देखना चाहें। तो यहाँ पर आप ऐसा इनविटेशन कर सकते हो, उसके लिए वीडियो है शानदार, आप अपने सीनियर से बोलोगे तो मिल जाएगा। दूसरा चीज है कि स्टेटस हम लोग लगाते हैं लगातार, कंटिन्यू स्टेटस लगाते हैं, जहां पर वर्क फ्रॉम होम, घर से करे काम और तीन से छह हजार करे इनकम, ऐसा हम लोग स्टेटस लगाते हैं। और जो लोग इनकम किए हैं तो स्टार्टिंग में छोटा छोटा लगाना है, ज्यादा बड़ा नहीं लगाना है। ये तो हम लोग हैं क्योंकि हमारा इनकम भी बड़ा है तो हम बड़े बड़े स्टेटस लगा सकते हैं। लेकिन अगर आज चालू कर रहे हैं, एक सप्ताह पहले चालू किए हैं, छोटा छोटा स्टेटस लगाना है, दो हजार का, तीन हजार का, एक हजार का, इस तरह से, और ज्यादा नहीं लगाना है, मात्र चार या पांच लगाना है। यहां से भी आपको पता चलेगा जिनको इनविटेशन किए थे उसने फोन तो नहीं उठाया हमारा, लेकिन वो स्टेटस सारे वॉच कर रहा है और हर दिन वॉच कर रहा है, तो समझ जाना है इसको ना जरूरत तो है, आवश्यकता तो है, लेकिन ये डर रहा है।
इस प्रकार से हम समझ सकते हैं, ये भी तरीका बहुत बढ़िया काम करता है। उसके बाद चाहे आप कॉल करके इनविटेशन करो या तो स्टेटस के थ्रू जानकारी माँगता है तो ऑल इंफॉर्मेशन ऑन जूम में ही देना है। जूम के माध्यम से भी ही, ही जानकारी देना है, हड़बड़ी में गड़बड़ी नहीं करना है भाई, कुछ नहीं करना है, बस तीन हजार देना है और स्टेटस लगाना और पैसा रोज आएगा, कमा सकते हो। गलत इंफॉर्मेशन नहीं देना है। नहीं आ रहा है तो बिल्कुल नहीं बताना, सीधा बोलना है कि मैंने भाई अभी दो दिन हुआ चालू किए, दो दिन ही हुआ यार मुझे चालू किए और मैं ट्रेनिंग ले रहा हूं और मुझे बहुत जबरदस्त लग रहा है। एक काम कर, सही जानकारी चाहते हो ना तो आज शाम छह बजे इसकी जानकारी मिलने वाली है। मैं आपके लिए भी लिंक रजिस्टर्ड करवाता हूं, अगर मिल जाएगा तो मैं आज ही आपको दे दूंगा, नहीं मिल पाएगा जब भी रहे नेक्स्ट टाइम मैं आपको बता दूंगा। आपके अंदर एटीट्यूड देने वाला रहना चाहिए, देने वाला एटीट्यूड होना चाहिए कि हम उसको दे रहे हैं ना कि ले रहे हैं। जैसे कि मुझे अगर नहीं बताया जाता तो आज मैं इस जगह नहीं रहता, तो मुझे उन्होंने दिया कि लिया। लेकिन जब हमारे अंदर भावना आ जाती है, इसको बताता हूं यार ये अगर कर लेगा ना आग लगा देगा। बहुत सारे लोग को बात करते सुनता हूं कि वो आ जाएगा ना सर, वो तो आग ही लगा देगा करके, आग लगा देगा तो हम लोग कहाँ रहेंगे भाई। इसको ध्यान में रखना है कि हर हाल में प्लान उनको हमें जूम में दिखाना चाहिए या तो फिर यूट्यूब लाइव जो लिंक चल रहा है वहां से दिखाना चाहिए, उससे रिजल्ट ज्यादा आते हैं। अगर कहीं फोन करते में करते बता दिए कि ड्रिकी मार्केटिंग कंपनी है, तीन हजार देना है, पैसा देंगे, प्रोडक्ट मिलेगा, एक जन जोड़ेंगे तीन सौ अड़तीस मिलेगा, पेयर होगा पांच सौ मिलेगा और आप एक लाख रुपया महीना कमा सकती हो। तो सब चीज तो बता दिए हो, सब तो बता दिए भैया कि बाहुबली कटप्पा क्यों मारा था, क्यों मारा था बता दिए हो, तो पिक्चर देखने का मतलब ही क्या है। फिल्म हम देखना कभी भी ट्रेलर में पूरी कहानी नहीं दिखाई जाती, वहां पर इंटरेस्टिंग पार्ट को ही दिखाया जाता है। तो यहाँ भी आपको इंटरेस्टिंग पार्ट को ही बताना है कि खाली समय के इस्तेमाल करके अगर पैसा आएगा तो कैसा रहेगा, ना कि आपको पूरा पिक्चर बताना है। इसलिए मारा गया था करके अगर बता दोगे भाई तो कुछ नहीं आएगा रिजल्ट। तो यहाँ पर समझना है। उसके बाद नेक्स्ट आता है follow up. No follow up no result. एक बार में कोई भी चीज आदमी, बहुत कम लोग ऐसे पाए जाते हैं दुनिया में जो डिसीजन लेता है।
बहुत कम। चट मंगनी पट ब्याह ना बहुत कम होते हैं। ज्यादातर ऐसा होता है कि पहले लड़का जाएगा, फिर लड़की की मम्मी नहीं रहती है तो बाद में फिर बुलाया जाता है, उसके बाद में अभी बुआ नहीं देखी है तो बुआ आने के बाद फिर बुलाया जाता है, ऐसा चलते रहता है। उसके बाद सभी लोग जब देखते हैं तब बोलते हैं ठीक है चलिए करते हैं। उसके बाद भी टाइम डिसाइड किया जाता है कि इस समय करना है। उसके बाद और टाइम डिसाइड किया जाता है कि आप शादी करना है। तो यहाँ भी बिल्कुल वैसा ही होता है कि सामने वाला प्रेजेंटेशन देखता है लेकिन ना वो कंफ्यूज रहता है, या वो दूसरे आदमी से पहले पूछता है कि यार ऐसे ऐसे बता रहे थे, और सामने वाला बताता है भाई देख के देख के उनका आदत व्यवहार अच्छा नहीं है। या कभी भी आ, शादी होता है, जहां तक मैंने देखा है कि शादी होता है ना तो पड़ोसियों का ना बिल्कुल नहीं बताता है, क्योंकि ये हमारे बुराइयों को बता देगा। और आदमी किससे पता करता है? पड़ोसी से कि यार ये लड़का कैसा है। तो अगर उसके पड़ोसी ने बोला नहीं बहुत बढ़िया है, इनका आदत व्यवहार अच्छा है, तो चांस ज्यादा है कि शादी फिक्स हो सकती है। और अगर पड़ोसी और पड़ोसी का है पंगा तो वो बता देगा ये लोग हैं बहुत नंगा, है ना, बच के रहना रे बाबा। और रिलेशन वहीं से खत्म हो जाता है। कितना भी अच्छा लड़का रहे, कितना भी अच्छी लड़की रहे, कोई उनके अंदर कमी न रहे, अगर उस गांव का एक दो आदमी ने बोल दिया अच्छा नहीं है करके, तो आदमी वहीं से ना वापस हो जाता है। तो ऐसे ही ना हमारे बिजनेस में भी रहता है कि वो प्लान देखता है और देखने के बाद क्या करता है, दूसरे आदमी से ना पता करने का प्रयास करता है। अब सामने वाला अगर नॉलेज रखता है इस फील्ड का, या वो अच्छा आदमी है, तो बताएगा यार अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप बिल्कुल कर सकते हो। लेकिन अगर सामने वाले निगेटिव चीज बता दिया तो वो आप ही का फोन नहीं उठाएगा। या अगर आपने उनको सही समय पे फॉलो अप नहीं किया, मैसेज कर दिया, मैसेज कर दिया या और कुछ कर दिए, तो रिजल्ट नहीं आता। तो हमें फॉलो अप करना बहुत ज्यादा जरूरी है। बिल्कुल उसी प्रकार से जैसे हर बिजनेस में किया जाता है। चाहे आप गाड़ी खरीदने जाओ, कार एक बार देख के आ जाना, पूरे तीन साल तक फोन आएंगे। पॉलिसी बाजार डॉट कॉम में घुस जाना, एक बार सर्च मार देना, पांच साल तक फोन आएंगे। इंश्योरेंस वाले से एक बार आप मिल जाना, हम जो इंश्योरेंस वाले होंगे बुरा नहीं मानना है भाई, है ना, वो भी हमें बार बार गाइड करते हैं, हमारे लाइफ के लिए ही करते हैं, लेकिन हम बार बार उनको घुमाते हैं। तो ऐसा बहुत सारा चीज है जहां बिना फॉलो अप के कुछ भी होने वाला नहीं रहता। और तो और पूजा पाठ के लिए फॉलो अप करना पड़ता है।
पूजा करने के लिए भी आदमी को फॉलो अप करना पड़ता है। टीवी में रोज रोज सत्संग चलता है, रोज रोज वहां पे बताया जाता है कि हमारा जन्म इसलिए हुआ, ऐसा हुआ है। तो इस चीज को हमें ध्यान रखना है कि फॉलो अप ही रिजल्ट लेके आएगा। हम सौ लोग को इनविटेशन दे दिए, जूम में भी बैठा दिए, लेकिन अगर हम फॉलो अप नहीं कर रहे हैं तो रिजल्ट जीरो आएगा। रिजल्ट तो ना फॉलो अप से आता है। तो इसलिए हर आदमी को फॉलो अप करना है जब तक उससे हमारी बात नहीं हो जाती। अगर एक नंबर से नहीं उठाता ना भाई, तो दूसरे नंबर से आता है। गाड़ी का आपके सर्विसिंग का टाइम हो गया है करके एक वाले से नहीं उठाए, काट दिए ना, तो दूसरे नंबर से और आता है एक दो घंटा बाद। उसमें भी अगर नहीं उठाए ना, तीसरे नंबर से फिर से आता है। तो समझना है बिजनेस में यही रूल काम करता है। उसके बाद यहां पर आएगा एटी ट्वेंटी का रूल्स। एटी ट्वेंटी का रूल्स काम करेगा कि सब के सब लोग खरीदारी नहीं करते, या कोई भी हॉस्पिटल है हमारे आसपास, तो क्या उस शहर के सारे के सारे आदमी उसी हॉस्पिटल में जाते होंगे? कोई बहुत बढ़िया रेस्टोरेंट है एकदम जबरदस्त, हर आदमी वहीं जाता होगा क्या? या हमारे यहाँ भगवान है बहुत सारे, कृष्ण भगवान है, श्री राम भगवान है, हनुमान जी हैं और अदर अदर बहुत सारे हैं, क्या सबके सब आदमी एक ही भगवान को मानता है? सबके अपने अपने अलग अलग विचार हैं। तो यहाँ भी हर आदमी नहीं करेगा। सौ आदमी बताएंगे, अस्सी परसेंट आपको बाद में करेंगे, बीस परसेंट लोग ही हमारे साथ डिसीजन ले पाते हैं और वर्क करना चालू करते हैं। ये अस्सी परसेंट बाद में आते हैं। जब आपका इनकम आना चालू हो जाता है, आप सक्सेस की तरफ बढ़ने लगते हो, तो ये लोग ना बाद में आएंगे। तो इस बात को हमें समझना है, दुखी नहीं होना है मिर्ची खाए और तीखा लग रहा है करके, अरे यार तीखा लग रहा है क्या क्या खिला दिए करके, भाई मिर्ची खा रहा है तीखा लगेगा ही लगेगा। तो यहाँ पर भी सौ को बताओगे अस्सी लोग नहीं करेंगे, बीस ही लोग करेंगे। तो ध्यान किसमें देना है? बीस में नहीं, सौ में। सौ में ध्यान रखना है कि मेरी सौ की संख्या इन्विटेशन पूरी हुई कि नहीं हुई। और सिस्टमेटिक, सिस्टमेटिक होना चाहिए, सिस्टम के जो जो बताया जा रहा है उसके हिसाब से होना चाहिए। उसके बाद नब्बे परसेंट उत्साह की जरूरत है, एक्साइटमेंट की। अगर आपको बिलीव हो जाए, विश्वास हो जाए कि आप हंड्रेड परसेंट सक्सेस होने वाले हैं, हंड्रेड परसेंट जो जो आप चाह रहे हो पूरा करके ही रहोगे और आप कभी हार नहीं मानते हो।
आपके अंदर वो सारी क्वालिटियां हैं जो जीतने के लिए जरूरी हैं। अगर आपको विश्वास हो जाए, आप अगर एक्साइटेड रहें, खुश रहें कि 20 आदमी का आज मैंने इन्विटेशन किया और 20 के 20 ने मना कर दिया, मतलब 80 तो मना करने वाले हैं, अब 60 ही लोग का सामना करना पड़ेगा। रहता है ना, जब हम मंदिर में सीढ़ी चढ़ते हैं, जब हम मंदिर में सीढ़ी चढ़ते हैं तो क्या सोचते हैं कि अब सिर्फ 200 ही बचा है, अब सिर्फ 100 सीढ़ी ही बचा है, अब मात्र 50 ही बचा है, अब मात्र 10 ही बचा है, और खुश होते हैं अब दर्शन होने वाले हैं। सही है, अब सिर्फ इतना ही दिन बचा है। और अगर किसी का सगाई हो चुका होगा तो वो देख रहा है अब मात्र 10 दिन बचा है भैया, अब 5 ही दिन बचा है। जैसे जैसे वो करीब पहुंचते जाता है, जैसे जैसे करीब पहुंचते जाता है, खुश होते जाता है। तो यहाँ भी आपको अगर लोग स्टार्टिंग में मना करते जा रहे हैं या नहीं आ पा रहे हैं या आपके साथ रिजल्ट नहीं आ पा रहा, तो खुश होना है कि बस आप 20 लोग और बचे हैं जो मना करेंगे, 20 मेरे को मिलने वाले हैं। ऐसा आपको उत्साहित होना है, खुश होना है, क्योंकि आपको 100% पता है कि आप सफल होने के लिए आए हो इस बिजनेस में, ना कि असफल होने के लिए। आप जीतने के लिए आए हो, ना कि हारने के लिए। आप करोड़पति बनने के लिए आए हो, ना कि हारने के लिए आए हो। अगर आपको 100% अटूट विश्वास हो जाए कि KTS system में है भाई, जो चल नहीं सकता पैरों से वो आदमी भी महीने के लाख रुपया कमा रहा है। जो हाउसवाइफ है, जो घर घर जा नहीं सकती, वो भी इनकम कर रही है। जो बुजुर्ग है 50 साल 55 साल का, वो भी यहाँ से इनकम कर रहा है। जो स्टूडेंट है 17 साल 18 साल का, वो भी यहाँ से इनकम कर रहा है। तो मैं क्यों नहीं? ऐसा सोचना है हमें और खुश रहना है। और क्यों खुश रहना है? Fastest growing business of 21 century, best plan and best support system. इतना जबरदस्त सपोर्ट सिस्टम, इतना बेहतरीन तरीके से हमको यहाँ पे सिखाया जाता है, इसलिए हमें खुश रहना है। और जिस इंडस्ट्री में हम लोग हैं, ये दो इक्कीसवीं सदी की सबसे बड़ी इंडस्ट्री बनने वाली है, इसलिए खुश रहना है। बाकी बिजनेस में क्या बताया जाता है कि आने वाला टाइम पे कंपटीशन है भाई, या भविष्य नहीं है आने वाले समय में। लेकिन ये एक ऐसा बिजनेस है जहां पर भविष्य ही भविष्य है। उसके बाद बोला जाता है कि जिंदगी तेरी और सपने भी तेरे, मंजिल तेरी, हार जीत भी तेरी। जिंदगी तेरी, सपने तेरे, मंजिल तेरी, हार जीत मेहनत सब कुछ तेरी। फिर ये फालतू लोगों की बातें सुनकर, हाँ फालतू लोगों की बातें सुनकर हार जाना कौन से नाटक है भाई?
जिंदगी तेरी, सपने तेरे, मंजिल तेरी, हार जीत मेहनत सब कुछ तेरी। फिर ये फालतू लोगों की बातें सुनकर हार जाना कौन से नाटक है? मतलब समझ रहे हैं, जिस दिन ज्वाइन किए और बात हुआ, क्यों ज्वाइन किया था, हम क्या बताते हैं, सर बहुत सारा पैसा कमाना है, बच्चों को अच्छा शिक्षा देना है, बढ़िया लाइफ लेना है, मस्त जिंदगी की एंजॉय करना है, गाड़ी लेना है, घर बनाना है, कर्जा मुक्त होना है, देश विदेश घूमना है, ऐसा हमने बताया। लेकिन कुछ लोगों ने कमेंट कर दिया, तू भी जुड़ गया, तू भी लग गया। तुरंत आदमी बोलता है स्टेटस बंद कर, लगा फूलमती तोल कैसे लगा थे, तुरंत चालू, दो दिन बाद स्टार्ट है ना। रायगढ़ वाले राजा चल रहा है और कुछ चल रहा है, अभी होली का सीजन आ गया, होली चालू हो जाएगा। तो यार अगर सपना है सच्चा तो फिर फालतू लोगों की बात क्यों सुनना, सुनकर रुक जाना, हार जाना, मीटिंग अटेंड करना बंद कर देना, स्टेटस लगाना बंद कर देना, तो ये तो भाई सीधा सीधा नाटक है। फिर आप जो बोल रहे हो ना सच्चा नहीं है। और उसके बाद जीतूंगा मैं, यह खुद से वादा करो। अगर आज आपने इस बिजनेस को ज्वाइन कर लिया है तो माँ कसम खा के ना आप वादा करो कि जब तक ना महीने के एक लाख रुपया नहीं आ जाएगा ना, तब तक मैं रुकने वाला नहीं हूं, ना किसी की बात मैं सुनने वाला नहीं हूं। अगर आपके अंदर ऐसा एटीट्यूड रहा कि जब तक मैं नहीं जीतूंगा तब तक मैं हार ही नहीं सकता, मैं जीतूंगा या खुद से वादा करो, और जितना सोचते हो ना कोशिश उससे ज्यादा करो। अगर आपको लगता है कि मैं बीस इन्विटेशन करने की पावर रखता हूं, चालीस करना है, चालीस की अगर क्षमता है ना तो अस्सी करना है। और तकदीर भी रूठे पर ना हिम्मत ना टूटे, तकदीर भी रूठे पर हिम्मत ना टूटे, मजबूत इतना अपना इरादा करो। अगर किसी व्यक्ति ने कुछ बता दिया, बोल दिया, कुछ कमेंट कर दिया और आप टूट गए, तो फिर कैसे सपना पूरा होगा यार? क्या सच्चे आदमी की वो पहचान है? समझना है बात को। ये अगर हम खुद से वादा कर लें, क्योंकि अगर मैं अपनी बात करूं, पढ़ाई लिखाई मात्र ना मैं सातवीं क्लास तक पढ़ कर पाया था। जिस गांव में रहता हूं उस गांव के अलावा दूसरे गांव में मेरी पहचान नहीं है, ना कोई बड़ा मेरा बैकग्राउंड है, कुछ भी नहीं है। एक चीज है, लेकिन अगर मैं किसी काम में भिड़ जाता हूं ना, हारने वाला नहीं हूं मैं। हार नाम शब्द ना मेरे उसमें है ही नहीं है।
कुछ भी करने के लिए अगर मैं भिड़ जाता हूं ना तो मैं करके ही रहता हूं, चाहे मेहनत जितना करना पड़ जाए, टाइम चाहे जितना लगाना पड़ जाए, लेकिन मैं उसको करके ही रहूंगा। कुछ भी हो जाए, किस्मत में है कि नहीं है मुझे पता नहीं, लेकिन मेरे मेहनत में ना इतना दम है, इतना मेहनत करूंगा, इतना मेहनत करूंगा कि जो मैं चाहता हूं ना करके रहूंगा। ऐसा अगर आपके पास आ गया सोच, क्योंकि आप उस सिस्टम में हो, उस सिस्टम में हो जिसने लोगों को बिना घर से निकले लाखों रुपए इनकम करा दिया, जिसने बिना किसी को मीटिंग दिखाए लाखों रुपए इनकम करा दिया, जिसने बिना किसी घर निकले, बिना अपने बच्चों से दूर रहे, बिना किसी के कमेंट सुने लोगों को लाखों रुपए इनकम दिला दिया है। तो ऐसे सिस्टम के साथ है तो मजबूत तो रहना चाहिए यार, इरादा इतना मजबूत रहना चाहिए कि सामने वाला आपको ना डीएमपीएल के खिलाफ बोलने के लिए सोचना पड़ जाए, सोचना पड़ जाए। जैसे उधर से निगेटिव कमेंट आए तो आपके तरफ से इतना पॉजिटिव जाना चाहिए कि ना उसके अंदर भी पॉजिटिविटी घुस जाए। तो ये यहां तक था आज का training. Thank you very much.